हे गाइस वेलकम बैक टू टेक ट्यार वी दोस्तों आजके इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं गोप्रो हिरो सेवन ब्लाक के बारे में जो कि मैंने काफी ऐसे सेवन परचेस किया है वह भी मेरे खुद के व्लॉगिंग चैटप के लिए तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो मेरा व्लॉगिंग सेटप उसे अपग्रेड करूँ और काफी ऐसे सेटप के लिए इस गोप्रो हिरो सेवन ब्लाक से शूट करने के लिए तो आज की वीडियो में हम लोग जो गोप्रो सेटप आया हुआ है उसके बार में बात करेंगे तो जरूर कीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही में दबाए बेल आइकन कि ताकि आपको आने वाले वीडियो के नॉटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिलते रहे हैं हेलो गाईज जैसे कि मैंने कहा आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं व्लॉगिंग के सेटप के बारे में तो दोस्तों यह जो एसे स्रीज आप देख रहे हो इस फिलाल यह मुझे स्पेशल बंडल में आया है जो की है गोप्रो का शॉट्टी यहाँ पे है अप लोग ने अन्बोक्सिंग का वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वो लिंक आपको यहाँ पर उपर कॉर्णर पर मिल जाएगा तो वहाँ पर जाके देख लेना ओके सो अभी आगे बढ़ते इस वीडियो में जो मैंने एसे सीरिस मंगा है वो काफी सारे हैं तो इसलिए म मैं इस सभी चीजों को एक साइट रख देता हूँ कि ताकि आप लोगों को फटा फट उस एसेसरिस के बारे में बता हूँ तो वो है यह सारे चीजे जैसी के आप देख सकते हो इस वीडियो में काफी सारे चीजे मैंने मंगा हुआ हूँ अन्बॉक्सिंग के लिए भी को इस तरीके से क्लोज करके ठीक है तो यह आपका कभी भी लेंज स्क्राची या कुछ भी नहीं होगा और काफी सेफ रहेगा जैसी कि आप देख सकते हैं आप यह भी फिंगर प्रिंट लगा हुआ क्योंकि मैं बस घसकाने में यहां रखने में यह मेरा फिंगर लग गया तो यह फिंगर प्रिंट से भी बचा सकता है इस केस को कहीं पर भी स्क्राचेज आने से दुसरी आप जो प्रोडक्ट मैंने मांगा हुआ हुआ है जो कि है क्विक प्रूफ का वो है एक कार होल्डर तो यह एक शक्षन है यहां पर हम लोग इसे काज के उपर लगा सकते हो विंचिल्ड पे और यहां पर आपको सेटप करना है आपका गोप्रो इसी के थूरू मांट करके तो यह आपका एसेसरी इस है दुसरा जो आप कार में यूज़ कर सकते हो आपके विंचिल्ड पे गोप्रो के लिए अब देखते है दूसरी चीज जो मैंने यहां पर मगया वो है एक कनवर्टर क्यों किसलिए क्योंकि इसके अंदर हमें माइक होल नहीं मिलता है यहां पर सिव एजडियामाई और चार्जिंग पोर्ट के लिए टाप सी मिलता है तो यहां पर अगर हमें माइक लगाना है एडिशनल एक्स्टरा माइक एक्स्टरनल माइक लगाना है तो यहाँ पे आपको यह type C वाला port इसके अंदर जाएगा और यह type C जो है convert होके 3.5 mm का आप headphone jack लगा सकते हो इसमें sound recording के लिए तो यह एक accessories है मैंने जो मंगया है इसे भी रखते हैं यहीं पे side में अब है यह एक product वो मैं आपको box open करके दिखा देता हूँ यहाँ पे हमें मिलता है charger एक battery charger जोकी dual USB charger port है ये जिसी कि आप यहाँ पे देख सकते हो और यहाँ पे आपको charge करने के लिए two types का port मिलता है तो जैसे कि आपको पता हुआ यहां पर हम लोग रखके इस कुछ इस तरीके से चार्ज कर सकते हैं हमारी दोनों बैटरी एक ही साथ चार्ज हो जाएगी यह काफी अच्छा पर रखते हैं जिससे आपको काफी यूस्फुल होगा फड़ अपना बैटरी चार्ज करने के लिए तो इसे भी रख देते हैं हम लोग यहाँ पे side में अब देखते हैं यहाँ पे यह काफी famous चीज है यूलाइंग Zynka V2 जहाँ पे यहाँ पे आपको box पे देखते ही पता चलिया रहेगा कि यह क्या setup है किस चीज का यह actually vlogging setup है क्योंकि इसे mount के यहाँ पे आपको कुछ भी functions नहीं मिलता कि आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से माइक होल्ड कर सको कुछ इस तरीके से दिखता है यहाँ पे vlogging case है एक GoPro के लिए यह काफी compatible है GoPro Hero 567 Black Edition के साथ और यहाँ पे आप देख सकते हो काफी इसके बारे में detailing दिया हुआ है तो इसे यहाँ पे box को open करते हैं बाकी box के अंदर कुछ भी नहीं है मैंने इसे कुछ भी अभी तक unboxing नहीं किया यह मैंने flip card Amazon से ही मंगया हुआ है तो उसे बस मैंने open up करके एक बार रख दिया हुआ कि ताकि मैं जब भी भी unboxing करो तो आपको फटा-फट में दिखा पाऊ हूँ तो यह case है जिसके उपर आपको शू मांट मिलता है जैसी कि आप देख सकते हो यह एक शू मांट हो गया और यहां पर और एक additional शू मांट दिया हुआ है कि ताकि आप लोग शू मांट कर सको आपके uses के हिसाब से ठीक है इस case को निकालना बहुत ही easy है इस वीडियो में मैं आपको बता दूँगा कि GoPro आपका Hero 7 Black किस तरीके से इसमें बैठेगा मतब overall देखा तो यह properly fit up properly case है एक इस GoPro के लिए इसके replacement में जो company के तरफ से आया हुआ है ठीक है आपको यहां पर press करना है press करके बाहर के तरफ खीचना है तो यह open हो जाता है ठीक है तो यह आपका GoPro Hero 7 Black इसके अंदर काफी आराम से काफी अच्छे से fit हो गया है तो यहां पर आपको कोई भी issue नहीं होगा यहां पर इसे रख देते हैं इसी तरह क्योंकि अभी हम लोग इस भी इस GoPro के screen के लिए एक front और एक back तो इसी के अंदर वो case है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो tempered glass है यह MGR का so यह काफी useful होने वाला है कि ताकि scratch full scratch proof रहे हमारा GoPro so यह तो मैं बाद में install करने वाला हूँ फिलाल इसे रखते इस side में अब हम बात करेंगे बहुत ही important accessories का जो जिससे आपके हर एक accessory safe रहे I know की case बहुत ही important होता है और यह काफी strong भी उपर के तरफ तो आपका जो camera है अगर गीरिता भी है box के तुरू क्योंकि आपको एक साथ रखने का काफी shock होगा हर एक चीज आप यहां वाहर रख नी सकते तो यह case है जहाँ पे आप एकी box के अंदर सब चीज रख सकते हो काफी अच्छे से क्या बूलते हो है क्या नहीं तो इस case को open करते हैं तो यहां पर मैंने अब तक इस ओपन नहीं किया है first time open कर रहा हूँ तो यह आपका case हो गया है ready ओके आपको जो भी आपके अच्छे से उसे आप रख सकते हो for example और यह है यह basically जाएगा नहीं तो यह इसे हमें कार में रखना पड़ेगा ओके तो यह आप देख सकते हो कि सारे के सारे मेरे यह आपका आरम से बंद हो सकता है कुछ इस तरीके से आपका case बंद हो गया और यह आपको handbag भी दिया है तो you can just pick it up लेके जाओ किधर भी आपको लेके जाना है safe रहेगा ओके तो यह मैंने organize कर लिया है अब आप लोग देखना one by one step by step कि मैं किस तरीके से फटावट इसे बाहर निकालूंगा और इसे निकालना बहुत ही इसी बस उपर की तरफ यह बाहर आ गया ठीक है अब आपको यह लगाना है बट इसके पहले आपको बैटरी लगाना है जो कि बैटरी इसके अंदर हमें पूट अप करना इस बैटरी चली गई यह चला गया हमारा micro SD card कि अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे इसे पूट अब करेंगे इसके अंदर बट इसे अपन करने के Evet इसे उपन करना है इसे करना इपको इसे बाहर खिचना है और बार खिच यह ओन ईपण ऊजाएगा यहाँ पी इस केस आपको इसके लिए निकालना है क्योंकि यहाँ पर केस आप निकालनी पाऊगे तो यह आपका कुछ इस तरीके से दिखेगा जबी भी आपको यहाँ पर एक्स्टरनल माइक्रोफोन लगाना होगा तो ठीक है अब इसके केस को बंद कर देंगे हम कुछ इस तरीके से यह बंद हो चुका है अब हम लोग क्या करेंगे इसको एक्स्टरनल माइक लगाना है तो इसे यहाँ पर हम लोग लगाएंगे और एक चीज़ में भूल गया आप करना बूली गया बट फिलाल अभी मैं आपको बता देता हूँ यह सरामोनिक का माइक है वो काफी जबरस्त है और काफी छोटा सा माइक है काफी मलब आप देख सकते हो कि मेरे कितने एक finger का size का ये mic है और काफी जबरदस record करता है और ये काफी मेरे को useful है फिलाल ये भी एक मेरा vlogging setup का एक product है, accessories है और मैं इसे बता ना भूल गया उसके लिए काफी काफी sorry क्योंकि जब मैं इस record कर रहा था तो ये मेरे इस camera में लगा हुआ था Canon 200D क्योंकि इसका जो sound है यार जबरदस्त है और अभी आपको जो sound आ रहा है वो Canon 200D के internal mic से आता होगा तो अब मैं इसको इस setup लगा देता हूँ पूरा करता हूँ ठीक है Actually, mic इस तरीके सा आएगा ये wire काफी छोटा पड़ रहा है और देखरो कि आप ये निकल गया तो इसे में exchange करूँगा और दूसरा एक accessories मगाऊँगा जिसे ही ये wire यहां से यहां तक पहुचे और mic जो mic रहेगा मेरे पास वो कुछ इस तरीके से रहेगा As you can see, इस तरीके से mic मेरे सामने रहेगा तो जो भी video shoot होएगा और camera के अंदर एक mic भी नहीं दिखेगा और यहां पर जब भी ये shoot होएगा वो काफी जबरस दिखेगा तो ये कुछ angle इस तरीके से हो जाएगा Now, इसे में फिलल नहां पर रख देता हूँ और उसके बाद आपका जब ये जो shorty है वो आपको इसके अंदर इस तरीके से लगाना है ये हो गए आपका एक vlogging setup with mic और without mic whatsoever जो भी होगा अच्छा होगा और यहां पर आप देख सकते हैं कि काफी जबरस दस्त है इससे लगाने का और एक तरीका है मेरे पास फिलाल आपको testing के लिए सो इसे मैं डालूँगा इस तरीके से तो ये एक vlogging setup मेरा ready है सो चले चलते एक vlog कर दें इससे इस तरीके से हमारा vlogging setup ready हो जाता है आप इस तरीके से आप vlogging कर सकते हो या पिछ इस तरीके से कोई भी hand से vlog कर सकते हो काफी compact चीज है और इसे vlogging करना काफी मज़ा आने वाला है और इसमें मज़ा यह है GoPro Hero 7 कि आप जितना वाइड ले सकते हो उतना वाइड आप देख सकते हो जो इसकी बात है ना वो तो आपको जबरहस पता चलेगा आप लोग वो देखिए और मुझे कमेंड करके ज़रूर बताना कि आपको वो ब्लॉग कैसा लगा कितना स्पेस कवरेंज कर रहा और व्लॉगिंग करना कैसे लग रहा है आप लोग फुटेज जो देखे हो फिलाल मैं गोप्रो हिरो सवें ब्लैक से कर रहा हूं ले रहा हूं और यह फुटेज आप लोग अप लोग को प्लीरा कर दिखेगा कि मेरे बैक्राउंड में इस वीडियो में देख रहे हो, right? So, यहाँ पर आज का वीडियो में इसी तरह खतम करता है, इस व्लोगिंग कैमरे से, So, hope you like this वीडियो, So, इसी बात पर इस वीडियो कोई लाइक करना, शेर करना, और कमेंट जरूर करना, कि आपको यह व्लोगिंग सेट अप कैसा लगा, So, तब तक के लिए, Be Happy, Keep Smiling, और जयहीन, So, signing off for today. कि आपको यह व्लोगिंग करना,